दोस्तों आपके कमेंट्स देखने से ये तो पता चल रहा है कि अब आपने तैयारी करना स्टार्ट कर दिया है। चूँकि दोस्तों बहुत ही कम दिन आपके शेष रह गए हैं तो आपको जल्द से जल्द अपना एक बार कोर्स कंप्लीट कर लेना है और फिर आप एग्ज़ाम डेज़ में भाई कल जिसकी एग्ज़ाम है उसकी तैयारी आज कर लें, ऐसे ऐसे फिर चलता रहेगा। तो उसके लिए दोस्तों एक बार आप हल्का हल्का एक बार पूरा कोर्स को पढ़ लें, जिससे थोड़ा थोड़ा आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट क्लियर रहे, है ना। और अब इस वीडियो में दोस्तों काफ़ी स्टूडेंट्स के कमेंट थे कि सर फेल और बैक कैसे आता है और पास होने के लिए मिनिमम कितने नंबर लाने होते हैं जिनसे हम पास हो जाएं, बैक वगैरह सब्जेक्ट ना रहे, सारे सब्जेक्ट हमारी फर्स्ट ईयर के क्लियर हो जाएं और सेकेंड ईयर में भी डिग्री में हमारे अच्छे नंबर आ जाएं। तो दोस्तों मिनिमम आपको चालीस परसेंट अंक लाने अनिवार्य होते हैं और चालीस परसेंट अगर दोस्तों आपके आते हैं तो फिर घर वालों को डिग्री भी तो दिखानी है, तो ये कोई बात नहीं है दोस्तों। तो आपको दोस्तों मिनिमम लगभग आपको टारगेट लेके चलना है कि अपना टारगेट जो है कम से कम सिक्सटी प्लस रहे। तो सिक्सटी प्लस रहने के लिए दोस्तों आपको अच्छे से तैयारी करनी है। एक बार हमारे चैनल पर दोस्तों वैसे वीडियोस सारे शॉर्ट नोट्स के, शॉर्ट क्वेश्चंस के वीडियोस अवेलेबल हैं, तो आप उन्हें देख सकते हैं। उनसे काफ़ी तक हद तक आपका कॉन्सेप्ट यानी कि लगभग सत्तर अस्सी परसेंट तक आपका कोर्स कवर हो जाएगा कवर, तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मिनिमम बात दोस्तों अब सब्जेक्ट्स की बात करें तो ज़्यादातर सब्जेक्ट दोस्तों आपके सत्तर नंबर के पेपर्स हैं, है ना। कुछ पेपर आपके सत्तर नंबर के हैं, कुछ पेपर साठ नंबर के हैं और कुछ पेपर जो हैं आपके तीस नंबर के हैं, कला शिक्षा और स्वास्थ्य वाला और वो सूचना प्रौद्योगिकी वाला, है ना। तो सत्तर नंबर वाला जो पेपर है दोस्तों उसमें आपको मिनिमम अट्ठाईस से तीस नंबर यानी कि लगभग आपको तीस नंबर लाने होंगे पास होने के लिए। और साठ नंबर वाला जो पेपर है उसमें लगभग पच्चीस नंबर आपको लाने हैं पास होने के लिए। और जो तीस नंबर वाला ये पेपर है इसमें आपको मिनिमम बारह अंक लाने हैं पास होने के लिए। जब दोस्तों आपके प्रैक्टिकल्स में लगभग पूरे नंबर होंगे, यानी कि अगर तीस नंबर का आपका प्रैक्टिकल है तो अट्ठाईस उनतीस नंबर होंगे आपके प्रैक्टिकल में, तब की ये बात है। अगर प्रैक्टिकल्स में आपके नंबर कम जाते हैं तो फिर मामला गड़बड़ा जाएगा। तो उसके लिए ज़रूरी है कि प्रैक्टिकल्स में आपके नंबर फुल जाएंगे, पर ज़्यादातर दोस्तों फुल ही जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उनमें। मेन बात दोस्तों एग्ज़ाम की है, तो एग्ज़ाम में भी आपको इस तरह से तैयारी कर लेके चलनी है कि जिससे आपके सिक्सटी परसेंट से अबव बने। और एक बात आपको ध्यान रखना है, एक गलती आपको यह नहीं, गलती के लिए दोस्तों ये लाइन इसीलिए लिखी है, गलती आपको यह नहीं करनी है। अगर दोस्तों कोई प्रश्न आपको नहीं आता है, मान लीजिए कि पेपर में आपके बीस प्रश्न हैं और आपको दोस्तों दस प्रश्न ही आ रहे हैं, तो वो बाकी के दस प्रश्न हैं उनको दोस्तों आपको छोड़ना नहीं है एक भी प्रश्न। कॉपी दोस्तों पूरी भर के आनी है, पूरी मतलब पूरी तो कहाँ भरती है, काफ़ी पेज होते हैं, तीस बत्तीस पेज होते हैं, बट प्रश्न आपको पूरे करने हैं।
जैसे मान लीजिए विद्यालय के प्रकार के बारे में प्रश्न आता है तो विद्यालय के प्रकार का आपको सबको पता है, चार प्रकार के विद्यालय होते हैं, प्राथमिक, उच्च प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक। अब सबका आपको पता है तो इनमें आप ढंग से वर्णन कर सकते हो कि प्राथमिक में तो एक से पाँचवीं तक के विद्यालय आते हैं, एक से पाँचवीं तक के विद्यालयों में छः से ग्यारह वर्ष तक के बच्चे आते हैं, उनमें छोटी कक्षाओं के बोर्डों को दीवारों को जो है तीन चार फुट ऊपर तक ब्लैक कलर से पेंट कर दिया जाता है ताकि बच्चे उन पर अपनी कला का प्रदर्शन कर सकें। तो इस तरह से आप पूरा उसमें लिख सकते हैं अगर आपको प्रश्न भी नहीं आता है तो, है ना। तो इस तरह से क्या करना है आपको, मेन बात कि प्रश्न एक भी आपको किसी भी पेपर में नहीं छोड़ना है। इस तरह से आप लेके चलेंगे, क्योंकि दोस्तों आपकी एग्ज़ाम जो है जल्द कंडक्ट करवाई गई है तो उस वजह से कॉपियाँ आपकी इतनी हार्ड चेक नहीं होगी, नॉर्मली चेक होगी। तो नॉर्मली दोस्तों कॉपी चेक करने के लिए भी प्रश्न का उत्तर किया जाना ज़रूरी है। अगर आप प्रश्न का उत्तर ही नहीं करेंगे तो एग्जामिनर नंबर किस में देगा, तो इसके लिए ज़रूरी है आप प्रश्न सारे अटैम्प्ट करें। और फिर भी दोस्तों अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। और फॉर्म के दोस्तों उम्मीद करता हूँ फॉर्म सबने भर दिया होगा, किसी ने दोस्तों नहीं भरा है तो जल्द से जल्द अपना फॉर्म फिलअप करवाएँ। और 24 लास्ट डेट है फॉर्म की और 25 तारीख है फीस जमा करवाने की। तो जल्द से जल्द अपना, यानी कि दोस्तों एक दो दिन में ही अपना फॉर्म कंप्लीट करवा के कॉलेज में जमा करवा दें, जिससे फिर आप फ्री हो जाएं और अपनी एग्जाम की तैयारी को कंटिन्यू कर पाएँ। और सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स दोस्तों उनके कमेंट देखने को मिल रहे हैं कि सर हमारे जो वीडियोज़ हैं जल्द से जल्द आप अपलोड करें। तो दोस्तों उनके लिए मेरे हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप थोड़ा सा वेट और करें, क्योंकि दोस्तों वीडियोज़ जो है ऐसे आपका टाइम पास करने के लिए, आपका टाइम ख़राब करने के लिए, तो मैं दोस्तों ऐसे जल्द जल्द वीडियो सारे बना दूंगा ऐसे ही, बट उससे दोस्तों कोई भी आपको बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं होगा। तो आपके लिए दोस्तों मैं ऐसे नोट्स तैयार कर रहा हूँ जिनसे कम समय में आपका जो यूनिट है वो कवर हो जाए। मतलब आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है और अगर फिर भी उन्हें पढ़ लेंगे तो लगभग दोस्तों 80 से 90 परसेंट तक आपका कोर्स कवर हो जाए। उस तरह से मेन मेन पॉइंट जो हैं जिन पर क्वेश्चंस बार बार पुटअप होते हैं, जल्द से जल्द दोस्तों आपको सारे वीडियोस जो हैं हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगे। तो उसके लिए दोस्तों चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करने के लिए दोस्तों आपको कहने के लिए ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, आप खुद से ही सब्सक्राइब कर लें और अपने उन सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दें जिनको उन वीडियोज़ की ज़रूरत है या जो अभी तक सिलेबस नहीं लाए हैं या जिनके पास सीरीज नहीं है, जिनके पास बुक नहीं है, तो उनको ज़रूर शेयर कर दें ताकि वो कुछ तो पढ़ें, कुछ तो पढ़ें। यानी कि दोस्तों आपको सिक्सटी परसेंट प्लस का ही सोचना है दोस्तों, सिक्सटी पास मार्किंग की नहीं सोचनी है। और भी दोस्तों अगर BSTC से रिलेटेड आपका कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट ज़रूर करें। कमेंट का रिप्लाई दोस्तों हमेशा से मैं देता आया हूं और देता रहूँगा। जैसे ही दोस्तों पहले तो पहली बात तो डेटा मेरा हमेशा ऑन रहता है तो तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाता है तो तुरंत रिप्लाई कर देता हूं मैं। फिर भी अगर दोस्तों डेटा ऑन नहीं रहता है या कुछ प्रॉब्लम होती है तो थोड़ी देर में एक दो घंटे में ही आपका अंडर रिप्लाई मिल जाएगा। और एग्ज़ाम से पहले पहले तक दोस्तों आपको सारे डाउट्स क्लियर कर लेने हैं, कोई भी डाउट दिमाग में नहीं रहना चाहिए आपके। सिर्फ आप एग्ज़ाम की तैयारी पर फोकस करें कि हमें इस इन इन टॉपिक्स को पढ़ना है और ऐसे ऐसे अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, बस उन पर ध्यान रखना है दोस्तों। कोई भी डाउट अगर आपके दिमाग में है तो उसे कमेंट करें और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।